Hello guys, welcome back to JK practice. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम एक टॉपिक डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो इस टॉपिक की काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। टॉपिक को डिस्कशन नहीं करेंगे हम। इस टॉपिक में जो हमारा इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक है ना, तो वो हमारा है आपके सिलेबस में एक टॉपिक है INDIAN CULTURE, INDIAN CULTURE और इंडियन हिस्ट्री ज्योग्राफी, ये तीन टॉपिक है। तो जो आप आज बात करने जा रहे हैं वो आपका INDIAN CULTURE की बात करेंगे, ठीक है। तो जो एमसीक्यू हम डिस्कशन करेंगे दोस्तों, ये वो एमसीक्यूज हैं जो प्रीवियस ईयर्स में एग्ज़ाम में आ चुके हैं, ठीक है। चाहे वो आपका एसएससी का एग्ज़ाम हो, चाहे वो आरआरबी NTPC का एग्ज़ाम हो, ठीक है, तो उनमें ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुके हैं। तो ये आप मान सकते हो कि एग्ज़ाम में जो ये क्वेश्चन है ये ऑलरेडी आ चुके हैं। तो ठीक है, इन पे ही हम थोड़ी बात करेंगे, इनको बताएंगे इनके बारे में हम कुछ चीज़ें आपको। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों। तो चैनल पे जो न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि आने वाली कोई भी हमारी वीडियो की अपडेट हो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, Kathakali is the classical dance drama of Kerala. देखिए अगर मैं बात करूं क्वेश्चंस की, ठीक है, तो ये क्वेश्चन है जो आपका एक क्वेश्चन में से भी आपके एक क्वेश्चन में से भी आपके दो तीन क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। कथकली किसका, कौन सी स्टेट का डांस है, केरला का है, और ये रिलेटेड किस चीज़ के साथ है, तो ये आपका है स्टोरी एंड प्ले, ठीक है। Kathakali is the classical dance drama है केरला का। What does the term Kathakali means, Kathakali का मीन्स क्या है, मतलब रिलेटेड किससे करता है ये, तो ये एक स्टोरी और प्ले के साथ है, ठीक है। स्टोरी होती है, एक ड्रामा होता है जो कि स्टेज पे एक पार्टिसिपेशन होती है, ठीक है। तो बस इसमें इतना ही है। इस क्वेश्चन से देख के आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो दो क्वेश्चन आपके इसमें से निकल जाते हैं। कथकली किससे रिलेट करता है, स्टोरी एंड प्ले से, और कौन सी स्टेट का ये एक क्लासिकल डांस है, तो ये आपका केरला का है। तो ये जो डांस है ना, ये डांस वगैरह ये आपसे पूछे जाएंगे एग्जाम में पक्का, क्योंकि ये कल्चर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Name the classical instrument used in Manipuri dance. उस क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट का आपको से नाम पूछा है जो कि मणिपुरी के डांस में यूज किया जाता था, ठीक है। तो वो आपका है पंख। अब ये पंख क्या होता है, ठीक है, पंख, क्लियर। I hope यहाँ तक सबको क्लियर हो रहा होगा, क्योंकि ये मैंने अपने से नहीं क्वेश्चन ऐसे गूगल करके नहीं उठाए हैं मैंने, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं, तभी मैंने ये इंपॉर्टेंट लिए हैं। In Bharatanatyam the story of theme is always taken from. Bharatanatyam the story और थीम, जो भरतनाट्यम है इसकी स्टोरी है, जो थीम है इसका कहाँ से लिया गया है, तो वो आपका महाभारत से लिया गया है, ठीक है। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा friends.
तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आराम आराम से देखिए, चीज़ों को समझिए। अगर कोई भी क्वेश्चन में दो क्वेश्चन बनते हैं तो मैं आपको वो बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो दलकाही ए फोक डांस, दलकाही एक फोक डांस है rendered during the time of festivals, it is belong to which state. ये दलकाई एक फोक सॉन्ग है जो कि फेस्टिवल के टाइम पे किया जाता है और ये बिलोंग किस स्टेट से करता है? तो दोस्तों ये बिलोंग करता है आपका उड़ीसा से, ठीक है। सॉरी एक मिनट, क्वेश्चन में कोई गड़बड़ी हो गई है। तो ये आपका जो है ना थर्ड क्वेश्चन, इसका ऑप्शन आपका डी है, ठीक है। इसका मैंने क्या बताया आपको, इसका बी है, ठीक है, और इसका डी है थर्ड का, both A and B, Ramayan और महाभारत दोनों आएंगे इसमें। तो इसका मैंने कौन सा बताया, उड़ीसा, ठीक है, इसका उड़ीसा हो जाएगा आंसर। बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। A forty days festival Gobari is celebrated in Udaipur. Question एक और निकल के आ गया, जो फोर्टी डेज का एक गोबारी एक फेस्टिवल होता है उसमें उदयपुर में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में कौन सी डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है? चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में किया जाता है। It is a famous folk dance, folk drama of which tribe? कौन सी ट्राइब का ये डांस माना जाता है? तो ये आपका माना जाता है दोस्तों भील्स का, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ डिफरेंट डिफरेंस इनके डांसेस होते हैं जो कि फोक डांस होते हैं, कोई फेस्टिवल पे होते हैं, ठीक है ना। जैसे भी हमारे यहाँ पे बहुत जे एंड के के भी बहुत सारे हैं, तो उनको भी हम पे एक वीडियो लेके आएंगे उन पे। Which state state folk dance is Namagin और autumnal Hui is celebrated in September by Gadis. पढ़ने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा आपको, क्योंकि ये डांस के कुछ नाम ही ऐसे हैं, ठीक है ना। कभी आपने देखा होगा कि डी डी वन लगाते हो, डी डी वन लगाते हो आप, कोई शाम के टाइम लगाओगे तो वहाँ पे एक डांस चल रहे होते हैं, फोक डांस चल रहे होते हैं, ठीक है। कोई कर्नाटका होता है, कोई केरला का होता है, कोई कहीं का होता है। हम देखना कभी उनके सिर पे कुछ ऐसे चीज़ें, उनका जो मतलब कि मेकअप होता है वो कुछ अजीब सा लगता है हमें, ठीक है। तो वही ये फोक डांस होते हैं, ठीक है। तो which state folk dance is Namagin, कौन सी स्टेट का जो एक फोक डांस है नामागीन है। And autumnal Hui to celebrate in सितंबर में, जो कि गादीस पे सेलिब्रेट किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो आपका हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। ये हिमाचल प्रदेश का एक डांस माना जाता है। Chhau a genre of tribal martial dance popular in West Bengal. Again is important question. कहाँ गया?
हाँ अगेन इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये वेस्ट बंगाल का एक डांस माना जाता है। The word Chhau derive from Chhauni, it means Chhauni का मतलब क्या था? एक मतलब क्वेश्चन में से ना, तो मैंने ये पंद्रह का पंद्रह क्वेश्चन रखे हैं इसमें, तो पंद्रह में से अगर बात करूँ तो आपकी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये छावनी का मतलब होता है वो क्या होता है, तो वो आपका मिलिट्री कैंप होता है, ठीक है। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, during which festival does Bhangra perform in Punjab? कौन से फेस्टिवल में भांगड़ा डाला जाता है पंजाब में? तो ये आपको सबको पता है फ्रेंड्स, तो आपका बैसाखी में होता है, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए, मोहिनतम, क्या लिखा है, Mohiniyattam Attam a classical dance form of Kerala is developed in the tradition of which system? कौन से सिस्टम के साथ ये रिलेटेड करता था? ये केरला का डांस है एक, ठीक है, मोहिनीअट्टम क्लासिक डांस है। क्वेश्चन आया है फ्रेंड्स, अपने से तो नहीं लिया, तो इसका आंसर आपका देवदासी सिस्टम हो जाएगा। Bharat Natya Shastra was believed to be created by, तो ये भारत एक Natya Shastra was believed to be created by किस भगवान से रिलेटेड करेगा ये? तो ये दोस्तों आपका करेगा, ये इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, ठीक है, लॉर्ड ब्रह्मा के साथ। क्लियर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, who invented the musical instrument sitar and tabla? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसके जो अमीर खुसरो, ठीक है, option C. Who is the first musician received Bharat Ratna Ramon Magsaysay award? तो ये इसके ऑप्शन हो जाएगा जो दोस्तों, वो हो जाएगा आपका एम एस सुब्बलक्ष्मी, ठीक है। Pandit Hari Prasad Chaurasia चौरा Chaurasia, he is famous for playing which instrument? कौन से ये फेमस के लिए रिलेट करते थे? तो ये दोस्तों करते थे आपके फ्लूट के लिए, ठीक है, option B. The Pushkar fair the annual five day fair of livestock held in district of Rajasthan. The Pushkar fair, Pushkar fair था एनुअली फाइव डे, ठीक है, पाँच दिन के लिए होता था साल के। तो दोस्तों ये कौन सी स्टेट में, मतलब कि राजस्थान की कौन सी डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता था? तो ये आपका मनाया जाता था अजमेर में, ठीक है। तो Saga Dawa a Buddhist festival observe in which of the following, तो इसका ऑप्शन आपका सिक्किम है, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ें याद रखना। तो सभी बच्चे मुझे ना सिक्किम की जितने भी कैंडिडेट्स हैं इस वीडियो को वॉच करेंगे, सिक्किम की कैपिटल मुझे कमेंट में करेंगे। कैपिटल पे मैंने एक ट्रिक वीडियो बताई थी, तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है हमारी प्लेलिस्ट में जाएं, जीके में, जीके के पोर्शन में जाओगे आपको वहाँ पे वो वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, हमारा पार्ट फर्स्ट था। इसमें हमने फिफ्टीन क्वेश्चन किए, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, प्रीवियस ईयर आस्क क्वेश्चन है, 2018 के भी हैं, 2019 के भी हो सकते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ के क्वेश्चन मैंने उठाए हैं। तो पंद्रह क्वेश्चन मैं और लेके आऊँगा। नेक्स्ट वीडियो जो आपको मिलेगी हमारी फिजिक्स के ऊपर मिलने वाली है, आई थिंक कोई दस बारह क्वेश्चन हम उस पर डिस्कशन करेंगे, वो भी आपके प्रीवियस ईयर्स आस्क क्वेश्चन होंगे। तो जितने भी हम क्वेश्चन यहाँ पे लेके आएंगे वो प्रीवियस ईयर्स आस्क क्वेश्चन होंगे, अच्छे से डिस्कशन करेंगे। दोस्तों एसआई यूनिट की भी मैंने आपको एक वीडियो डाली थी कि एसआई यूनिट भी कभी कभार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो फिजिक्स पे हम कोशिश करेंगे, फिजिक्स पे भी लाएंगे और केमिस्ट्री में भी लाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो क्या है कि जनरल साइंस की बात की, जनरल साइंस में आपकी फिजिक्स भी आती है, बायो आती है और अपनी केमिस्ट्री आती है। जो चीज़ें आपने टेंथ तक पढ़ी हैं तो वही चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, ट्वेल्थ तक आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। अब चीज़ें कैसे पूछी जाएंगी तो वो हमें डिटेल में पढ़नी पड़ती हैं, ठीक है ना, क्योंकि हमें सिर्फ एम सी क्यूज़ आने हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही गाइस। तो वीडियो को लाइक करना, share करना, कमेंट करना। नेक्स्ट वीडियो आपको फिजिक्स पे मिलने वाली है, तो दस से बारह क्वेश्चन होंगे, तो वीडियो को उसको भी एंड तक ज़रूर देखना। तो ओके गाइस, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करना प्लीज़।